नया मुरदबाद विकास सिमीती के प्रतिनीधी मंडल जिलादिकारी कार्याले पहुचा और नया मुरदबाद अवासी योजना के संबद में जिलादिकारी कार्याले में एक ग्यापन हस्त गत कराया ग्यापन में कहा गया कि नया मुरदबाद योजनाओं में बहुत सी जन समस्या हैं जैसे सेक्टर तीन में घरों के आसपास सीबर मैन होल पूरी तरीके से तूटे हुए हैं और ढकन भी नहीं है जिसके लिए लगबग एक बश पूर भी मुरदबाद विकास प्राधिकरण को पत्र के माध्यम से अवगत कराया जा चुका है परन्तु कोई कारे भाई अभी तक नहीं की गई सेक्टरों में नाली इत्यादी की सफाई करने एबं सेक्टर में पूरा उठाने की कोई भी विवस्ता नहीं है पूरे दान भी परियाक्त मातरा में उपलग नहीं है सेक्टर विकास सिमीती की तरफ से आपको ग्यापन के माध्यम से अवगत करा रहे हैं और जल्द यह मांग करते हैं कि समस्याओं का जल्द से जल्द निस्तारण कराया जाए ताकि नया मुरद अबाद में जीवन यापन सुचारू रूप से चल सके ग्यापन देने वालों में पानी नहीं हैं अपनी विवस्ता करिए आप पैसा इनको दिया काम हम कर रहे हैं आजिए है कि वहाँ एक從 ठीक कि जाए जो मेन हो लेए उनको बंद किया जाए जो अवेद प десятू है वां बांदे जा रहे है उनको बंद किया जाए बिजली है सारी समस्या इसमस्यां इतनी है कि सारे हमने इसमें लिखा भी है और रहे हैं इसuar ये कि यह तो हम तो जब से दो साल से थीन साल से बसे ताब तो हमें मैसूस हो रही है उससे पहले बसावड नहीं थी, बर सपर सकाइठि पत्र दिया है, जातेसें हैं एक शाल पेरा दियाторов आएं कोई निवारा नहीं है उसका सारी सुविधाया होती है आवंट लेटर में भी होती है वैसे भी होती है आप जल भी देंगे आप सब चीज का पैसा लेते हैं हमसे तो उसका देते क्यों नहीं यह पानी क्यों नहीं दे रहे हैं मुझे एक भी घर में अगर इन्होंने पानी दिया हो सेक्टर 3 में मुझे दि बेवकूप बनाने के अलावा और कोई काम नहीं करते हैं नय मुर्दवाद का है